असलाब मुलेकुम दोस्तों कैसे हो आप सर्थ इस बार मैं हमेशा के रोटीन से हटकर थोड़ा अलग बनाना चाहरा था यह मेरा फस्ट ट्रावल वी लॉग होगा अज हम वेकेशन के लिए साओधी अरेबिया जा रहे है मेरा ट्रावल एक्सपिरिंस कैसा होगा और हम साओधी अरेबिया को और इस पर कही सारे वीडियो पर बनाने वाला हूं अब ज़रूर मेरे चानल को फॉलो करते दहिए तो आप शुरू होती है हमारी जन्नी इसके लिए मैं पहले है अधरबाद एरपोर्ट पे आ गया है और यहां से हम जाएंगे दमम यह इंडिगो की फ्लाइट है डैरेक्ली आपको तो मालूम ही है हमेशा क्रॉडएट रहती है यहां पर गंटों की इंतिसार करने के बाद फ्लाइट में चड़ गए यह एक्चली फॉर आउ इस दिख रहे है वो कुछ सिटी है तो अब हम पहुंच गए है दमाम किंग फाहद इंटरनेशनल एरपोर्ट एक काफी बड़ा एरपोर्ट है सारे इमिग्जेशन सेक्स के बाद हम यहां पहुंच गए है यहां पर एक अच्छी बात यह है कि यहां पर जो पब्लिक दिख अच्छा रहता है वो भी हम जल्दी ही ट्राइ करेंगे और दमाम के एरपोर्ट में वाश्रूम से से रहते हैं जिसमें अलग से एक वजू खाना भी रहता है और अब यह एरपोर्ट से बाहर आने के बाद यहां पर जो दिख रहे हैं आपको यह सारे टैक्सी स्टैंड है यहां पर टैक्सी से एही कलर में ग्रीन कलर में रहते और काफी कुपसूरत भी दिख रहे हैं ज्यादा तक टोयेटा कैम्री या कोरॉला ओल्डी के कार्स टैक्सी के लिए यूज कर रहे हैं और यह जो बड़ी वाली मस्जिद दिख रही है यह एरपोर्ट के वर्ल्ड सेकेंड लाज़ेस्ट इंडस्ट्रियल सिटी है और यहां से मेरे जीजू आ गए मुझे लेने और अब हम निकल गए है जुबेल के लिए तमाम टुबेल अल्मोस्ट एसे ही दाता है जोड तोनों तरफ त्री लेंड रोड मगर कुछ भी आपको ज्यादा नहीं क्योंकि ज्यादा तक एमटी प्लेस ही है बीच में कभी-कभी थोड़े चोटे मोटे टॉंस दिखेंगे दमाम टुबेल अल्मोस्ट हन्रेड किलो मीटर का रास्ता है यह लेस देन वन आर में हम पहुंच जाएंगे पूरा रास्ता आपको सेंट्रल लाइटिंग दिखेग दिखेगे शुपरमार्कीट्स आपको दिखेंगे जैसे के पांडा लुलु सबकुछ चुछ यहां का बहुत बड़ा माल है और एक तरह से बोल सकते हैं प्रीमिम माल भी है यह ज्यादा तक आपको इसमें प्रीमियम ब्राइन से दिखेंगे इसको भी हम एक्स प्रीमियम को करते हैं city का center point यहां पर city में भी जोट काफी वाइड है जैसे आपने पास गलिया रहते हैं वह इसे गलिया भी double lane road काफी चौड़ा है तोट के दोनों साइट भी आपको चलने के लिए काफी wide footpath होता है और center में divider और उसके साथ दोनों साइट भी आपको car parking भी मिलता है roads पे यहां पर आप देख सकते हो जैसा cars parking करे है रोट के दोनों तरफ भी आप car parking कर ले सकते हो कही जगा आपको parking free मिलेगा कही जगा payment करके पारकिंग करना पड़ेगा parking के अलावा भी आपको दोनों साइट भी two lanes का road दिखेगा city में यहां पर ज्यादा तक shops 12 के बाद खुलते है क्योंकि 12 तक यहां पर जहुर की नमास हो जाती है उसके बाद shops खुलते है तो मैं यहीसे ही आपको दिखाने के लिए explore करने निकल गया हूँ ज्यादा तक shops तो अ अपने अपार्टमेंट के सामने दखे चले जाते यह ज्यादा expats दाने का एरिया है local southies बहुत कम रहते है local southies रहने का एरिया वह अलग है वो काफी posh area रहता है उसको भी मैं आपको दिखाऊंगा इवन यहाँ एक्सपैट्स रहते तो भी areas काफी neat maintain करते है यहां की government और roads काफी clean रहते है यहां पर roads पे आपको cats duck duck पे दिखेंगे यहां पर लोग भी बहुत प्यार से इनको पालते है अब यह जो आप left side और right side में देख रहे है यह है used furniture market मतलब आपको seconds में आपको काफी अच्छा furniture मिलेगा क्योंकि ज्यादा तक साओधी जो locals रहते है वो लोग न नया furniture महेंगा दाने के वज़े से यह used furniture खरीज लेते हैं यहां पर आपको किया के pickup trucks भी दिखेंगे अच्छली इंडिया में अभी तक किया के pickup trucks या commercial vehicles नहीं आए मगर यहां पर आपको ज्यादा तक pickup trucks पूरे किया के ही दिखेंगे जैसे आपने पास Tata Ace या Mahindra के गाडिया दिखते हैं वह इसे ही यहां पर किया के pickup trucks है यहां पर आपको used furniture के साथ साथ used electronics भी दिखेंगे जैसे के refrigerators ACS यह भी खरीज ले सकते हो आप यह इसुजू के cargo vans है जो आगे आपको shops दिख रहे हैं यह construction और building material को use करने वाले tools के shops है यह बहुत popular shops है क्योंकि यहां से खरीद क इंडिया को भी transport करते हैं कही सारे लोग यहां पर इनका quality काफी अच्छा होता है और price भी reasonable मिलते हैं इवेन आपको घर को use होने वाले सेंटर दी आइटम में भी बिल जाएंगे यहां अगर आप no parking place में यहां पर गाड़ी दख दिये तो आपका काम खतम क्योंकि यहां के fines इतना ज्यादा होते हैं कि अब फिर खौब में भी नई सोचेंगे कि आप no parking में गाड़ी दखना है यहां की फार्मसी काफी बड़ी है फार्मसी आप कुछ सूपर मार्केट समझोगे मगर इस सिर्फ फार्मसी है यहां पर अपने जैसा medical stores या फार्मसी शोप्स छोटे शो होती है वह company authorized company outlet की shop होती है ब्रैंड की shop होती है सिर्फ ब्रैंड ही products को बेचेगी medicines को बेचेगी को individual अपना own medical shop या फार्मसी स्टोर नहीं खोल सकता इसलिए शोप्स इतने बड़े होते हैं यहां का vegetable shop है और इस अब मटन चिकन और बीफ के shops ज्यादा तक यहां पे सारा मट इंपोर्ट करके ही लाया जाता है मतलब ज्यादा तक फ्रोजन में ही रहता है चिकन तो अब यहां पे फार्म से मिल रहा है फार्म से सप्ले हो रहा है इनको कहीं साल पहले वह भी इंपोर्ट किया जाता था जो आप देख रहे हैं सारा market area है यहां पे सस्ते में कहीं सारे products म लेंगे आपको क्योंकि यहां पर ज्यादा तक एक्सपैट साते हैं जैसा बंगलादेश इस पाकिस्तानी इन सब के लिए भी एक रीजनबुल प्राइस के लिए काफी डिसकौंट से रहते हैं प्रोडेक्स पे यहां पर आपको अल्मोस्ट हर चीज मिल जाएगी जो डेली में देखना है इतना क्रोडेड हो जाता है कि आपको चलने के लिए भी ठीक से जगह नहीं मिलेगी इस एरिया में तो आपको चाई मिलती ही मिलती है हर डग पे क्योंकि अपने एशेंस तो चाई के दिवाने हैं तो चाई समोसा तो हर हन्रेड मीटर में एक दुकान आपको म नालेटा है तो अब हम आगे है रूमान रिस्टारेंट जो यहां का वेमस भी रहनी रस्टारेंट है और फ्राइडे के दिन माशालाल like इतनी अच्छी भी रहनी मिलती है यहांपर आपको तो हैदरा बादी बियानी कही टेस्ट मिल जाएगा यहां पे चिकन बिरियानी 23 रियाल है और मटन कुछ 30 रियाल या 25 रियाल है यहां पे क्यों में खड़े है पासिल लेने के लिए अब हम यहां पर आगे है देश्टेंशल एरिया में यह सारे बिलिंग्स अपार्टमेंट्स है ज्यादा तक यहां पे एक वहां पे आप पेमेंट करके ही पार्किंग रखना है इसके लिए एक एप होता है आप डाउनलूड कर लेके आप उसमें पेमेंट कर सकते हो या कॉइंस दालके भी आप पेमेंट कर सकते हो एक घंटे के लिए 3 रियाल है यहां के पार्किंग का प्राइस लगबग 66 रुप यहां पे city के अंदर भी आपको काफी open place दिखेगा, यहां पे भी जल्दी ही construction साने वाले हैं, और यहां पे कुछ road work भी चल रहा है, और यह फनाती ने दिया जाने का दोड है, जहां पे local Saudis रहते हैं, और official government buildings रहती हैं, और सारा posh shopping area, और costly restaurants, शांदर मज़िद, सब कुछ यह और यह एरिया में मिलेंगे, और आप road को भी देख सकते हो, दोनों तरफ greenery से भरके रहता है, आपको महसूस नहीं होगा कि आप साओधी में हो, आपको इसे लगेगा कि आप कुछ green land या US में हो, actually city desert के बीच में रहती है, फिर भी यहां पे greenery इतना अच्छा maintenance कते है, तार मिटी बाहर से लागे यहां पे greenery को बढ़ाए है, और पानी का इंतिजाम भी शामदार से किये है, dripping के जरिए, यह सब villas है, gated communities के जैसे है, दोस्तों अब शाम हो चुकी है, और यह जो आगे आपको दिख रहे हैं, यह सारे lights, यहां के municipal park के opposite beautification का process में के lights है, आपको right side में यह यहां का municipality का park है, यहां पे बच्चे खेलने के लिए और relax होने के लिए काफी अच्छा जगा है, और वाकस के लिए भी बहुत बड़ा park है, और left side में आपको government building सीखेंगे, देखे कितना beautiful दिख रहा है, और यह जुबैल city के loads है, night time, और कल रात में जो हम देखे थे जु करें थे आज, और इंशाल्ला जल्दी आपको और भी अच्छे places को explore करके आपको दिखाऊंगा, तो आज के लिए इतना ही है, thank you दोस्तो, उन वीडियोस में हम जुबैल माल भी explore करेंगे, और फनातिन एरिया भी explore करेंगे, सारा साथी भी explore करेंगे, इंशाल्ला, thank you दोस्त झाल्ला, thank you